C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा पाँच की पाठ्यपुस्तक हमारे Aas Paas का ग्यारहवां पाठ, sunita antariksh में, पृष्ठ निन्यानवे। sunita antariksh में, दिल की बात बताओ, तुम्हें क्या लगता है, pritvi कैसी है? अपनी कॉपी में चित्र बनाओ, इसमें तुम कहाँ हो यह भी दिखाओ। अपने साथियों के बनाए चित्र को भी देखो। कैसी है हमारी pritvi? उज़ैरा और शाहमीर ग्लोब को घुमा घुमा कर खेल रहे हैं। तुम भी पढ़ो वे क्या बातें कर रहे हैं। उज़ैरा बोली, पता है कल हमारे स्कूल में sunita विलियम्स आ रही हैं। मैंने सुना है कि वे छः महीने से भी ज़्यादा antariksh में रहीं। शाहमीर ने कहा, ये रहा अमेरिका, ये है अफ्रीका, पर antariksh कहाँ है? उज़ैरा बोली, अरे भाई ये सारा आसमान है, ये तारे, चाँद, सूरज, ये सब antariksh में हैं। शाहमीर, हाँ पता है, sunita विलियम्स वहाँ spaceship से गई थीं। टीवी पर बताया था कि वहाँ से उन्होंने pritvi को भी देखा। उज़ैरा बोली, हाँ वहाँ से pritvi ग्लोब की तरह दिखाई देती है। शाहमीर बोला, अगर हमारी pritvi ग्लोब की तरह है तो उसमें हम कहाँ हैं? उज़ैरा ने एक पेन उठाया और ग्लोब के ऊपर टिका दिया। उज़ैरा बोली, यहाँ, ये रहे हम, यहाँ है इंडिया। शाहमीर बोला, फिर ऐसे तो हम गिर ही जाएँगे, ज़रूर हम सब ग्लोब के अंदर होंगे। पृष्ठ सौ। उज़ैरा बोली, अगर हम ग्लोब के अंदर हैं तो फिर आसमान कहाँ है और तारे, सूरज और चाँद कहाँ होंगे? हम ग्लोब के ऊपर ही होंगे, सारे समुद्र भी ग्लोब के ऊपर होंगे। शाहमीर बोला, तो यहाँ क्या लोग उल्टे खड़े होंगे? ये लोग गिर क्यों नहीं जाते? उज़ैरा बोली, हाँ अजीब सा लगता है, और यह नीला नीला समुद्र है ना, फिर यह पानी भी क्यों नहीं गिर जाता? तुम्हें क्या लगता है हम धरती पर कैसे टिके हैं? अगर pritvi ग्लोब जैसी गोल है तो हम गिरते क्यों नहीं? क्या अर्जेंटीना के लोग उल्टे खड़े हैं? sunita से बातचीत। जब sunita विलियम्स भारत आईं तो उज़ैरा और शाहमीर जैसे हज़ारों बच्चों को उनसे बातचीत करने का मौका मिला। sunita कहती हैं कि उनकी दोस्त कल्पना चावला खुद भारत आकर बच्चों से मिलना चाहती थीं। कल्पना के अधूरे सपने को पूरा करने sunita भारत आईं। पृष्ठ 101।
sunita बताती हैं antariksh की कुछ मज़ेदार बातें। हम एक जगह टिक कर तो बैठ ही नहीं सकते थे। यान में एक जगह से दूसरी जगह तैरते हुए पहुँचते। पानी भी एक जगह टिका नहीं रहता, वह बुलबुलों की तरह इधर उधर उड़ता फिरता। पता है, हाथ मुँह धोने के लिए हम तैरते बुलबुलों को पकड़कर कपड़ा गीला करते और हाथ मुँह साफ करते। वहाँ खाना भी अजब तरीके से खाना पड़ता है। सबसे ज़्यादा मज़ा तब आता है जब हम सभी उड़ते हुए खाने वाले कमरे में जाते और उड़ते हुए खाने के पैकेटों को पकड़ते। antariksh में मुझे कंघी करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती थी। बाल हमेशा ही खड़े रहते। चल न पाना, हर समय तैरते रहना और हर काम अलग तरीके से करना, यह सब करने की आदत डालना आसान नहीं था। एक जगह टिक कर काम करना हो तो अपने आप को बेल्ट से बांधो। कागज़ को भी ऐसे नहीं छोड़ सकते, उसे भी दीवार के साथ बाँध कर रखो। antariksh में रहना बहुत ही मज़ेदार था, लेकिन मुश्किल भी। यहाँ sunita विलियम्स के कुछ चित्र दिए गए हैं। चित्र एक, यह भरी उड़ान, 9 दिसंबर 2006। अरे पाँव टिकते ही नहीं। 11 दिसंबर 2006। यह खाना कहाँ उड़ा जा रहा है? 11 दिसंबर 2006। यान के बाहर sunita वाकई antariksh में। 16 दिसंबर 2006। फोटो देखो और लिखो। antariksh में sunita के बाल खड़े क्यों रहते होंगे? बाल नीचे क्यों नहीं बैठते थे? sunita के इन सब चित्रों को देखो और बताओ कि उनमें कब क्या-क्या होता दिख रहा है। क्लास बनी antariksh यान यानी spaceship. आँखें बंद करो और सोचो कि तुम्हारी क्लास एक antariksh यान बन गई है। तुम शून्य से दस मिनट में antariksh में पहुँच गए हो। तुम्हारा यान अब pritvi के चारों तरफ चक्कर लगा रहा है। अब बताओ, क्या एक जगह बैठ भी पा रहे हो? बालों का क्या हाल है? अरे भाई, बस्ता और किताबें कहाँ घूम रही हैं? और टीचर जी क्या कर रही हैं? उनकी चौक का क्या हुआ? आधी छुट्टी में खाना कैसे खा पाए? पानी कैसे पिया? बॉल उछाली तो क्या हुआ? चित्र बनाकर या एक्टिंग करके ये सब दिखाओ।
कुछ तो है कमाल। pritvi पर कुछ भी उछालें तो वह वापस नीचे आता है। बॉल उछालकर वापस पकड़ पाते हो ना? pritvi पर तो हम तैरते नहीं फिरते। पानी रखते हैं तो गिलास में रहता है या बाल्टी में टिका रहता है। बुलबुले बनकर घूमता नहीं फिरता। यह कमाल pritvi का ही है। pritvi हर चीज़ को अपनी तरफ़ खींच कर रखती है। sunita विलियम्स pritvi से 360 किलोमीटर दूर spaceship में गई थीं। सोचो 360 किलोमीटर दूर कितना होता है? तुम जहाँ रहते हो, वहाँ से 360 किलोमीटर कौन सा शहर है? sunita उतनी ही दूर pritvi से बाहर गई थीं। क्या अब बता सकते हो कि antariksh में sunita के बाल खड़े क्यों थे? सोचो, किसी भी ढलान से पानी नीचे की ओर ही क्यों बहता है? पहाड़ से भी पानी नीचे की ओर ही बहता है, ऊपर की ओर क्यों नहीं बढ़ता? पृष्ठ 104। जादू एक, नन्हा सा कागज़ चला सिक्के की चाल। एक पाँच रुपए का सिक्का लो और कड़े कागज़ का एक छोटा सा टुकड़ा जो सिक्के के चौथाई भर हो। एक हाथ में सिक्का और दूसरे हाथ में नन्हा कागज़ पकड़कर दोनों एक साथ गिराओ। क्या हुआ? अब नन्हे कागज़ को सिक्के के ऊपर रखो और फिर दोनों को एक साथ गिराओ। इस बार क्या हुआ? चौंक गए क्या? जादू दो, चूहे ने हाथी को ऊपर उठाया। इस खेल के लिए एक छोटा पत्थर बेर के बराबर साइज़ का, एक बड़ा पत्थर नींबू के बराबर और एक कागज़ का रोल लो। कागज़ की कई तहों से एक रोल बना सकते हो। लगभग दो फुट लंबी डोरी लो। डोरी के एक सिरे पर छोटा पत्थर बांधो। कागज़ पर चूहा बनाकर पत्थर पर चिपकाओ या बांधो। डोरी के एक सिरे पर छोटा पत्थर बांधो। कागज़ पर चूहा बनाकर पत्थर पर चिपकाओ या बांधो। अब डोरी के दूसरे सिरे को कागज़ के एक रोल में डालो। इस सिरे पर बड़ा पत्थर बांधो और कागज़ पर बनाया हाथी उस पर चिपकाओ। कागज़ के रोल को गोल गोल घुमाओ ताकि छोटा पत्थर घूमने लगे। खींच रहा है ना चूहा हाथी को? खेल में चूहे ने ऐसा कमाल कैसे दिखाया होगा?
लकीरें आखिर हैं कहाँ? spaceship की खिड़की से pritvi को देखकर sunita बताती है, pritvi बहुत ही अद्भुत और सुंदर दिखती है। इतनी सुंदर कि उसे घंटों तक निहारते रहो। antariksh से pritvi की गोलाई भी साफ़ दिखती है। पृष्ठ 105 तुम भी देखो हमारी pritvi का एक फ़ोटो, जो एक spaceship से लिया गया है। आज तो हम ये फ़ोटो देख पा रहे हैं, पर हज़ारों सालों से लोग कल्पना ही करते रहे कि भला पूरी pritvi कैसी दिखती होगी। वैज्ञानिक भी जानने की कोशिश करते रहे कि pritvi कितनी बड़ी है, कैसे घूम रही है। फ़ोटो को देखो और बताओ, क्या भारत को पहचान पा रहे हो? क्या कोई और जगह पहचान पा रहे हो? देखो समुद्र कहाँ कहाँ है। ग्लोब और इस फ़ोटो में क्या कुछ मिलता जुलता है? क्या कोई फ़र्क भी दिखता है? क्या sunita antariksh से भारत, पाकिस्तान, नेपाल और बर्मा को अलग अलग बता सकती थी? अपने स्कूल में ग्लोब को देखो और बताओ, क्या भारत को ढूंढ पाए? इसमें समुद्र कहाँ कहाँ दिख रहा है? इसमें कौन कौन से देश तुम देख पाए? भारत जिन देशों के साथ क्रिकेट मैच खेलता है, क्या उनमें से कुछ को देख पाए? जैसे England, Australia, Pakistan, Bangladesh, South Africa. और क्या-क्या देखा? उज़ैरा और शाहमीर ग्लोब पर अलग-अलग देशों को देख रहे हैं। उज़ैरा बोली, ग्लोब पर तो सारे देशों के बीच लकीरें दिखाई देती हैं। क्या pritvi पर ऐसी लाइनें खिंची होती हैं? शाहमीर बोला, लकीरें तो होती हैं, हमारी किताब में इंडिया के नक्शे में भी हैं। देखो, राज्यों के बीच में लाइनें साफ़ दिख रही हैं। उज़ैरा बोली, अगर हम दिल्ली से राजस्थान जाएँगे तो क्या रास्ते में ज़मीन पर ऐसी लाइनें दिखेंगी? पृष्ठ 106 अपने देश के नक्शे को देखो और बताओ, क्या तुम अपने राज्य को पहचान पाए? नक्शे पर उसका नाम लिखो। तुम्हारे राज्य से लगे हुए कौन से राज्य हैं? क्या तुम कभी किसी और राज्य में गए हो? शाहमीर यह सोचता है कि राज्यों के बीच में ज़मीन पर लाइन बनी होती है। तुम इस बारे में क्या सोचते हो?
जब sunita ने antariksh से pritvi को देखा तो उसे बहुत सुंदर लगी और उसके मन में कई ख्याल आए। sunita कहती हैं, इतनी दूर से बस इतना दिखता है कि pritvi पर समुद्र कहाँ है और ज़मीन कहाँ है। अलग अलग देश नहीं दिखते। ज़मीन का देशों में बंटवारा तो हमारा ही किया हुआ है। ये लाइनें तो कागज़ पर ही होती हैं। मैं चाहूँगी तुम भी इसके बारे में सोचो कि लकीरें आखिर हैं कहाँ। चलो आसमान को देखें। शाहमीर एक आँख बंद करके चाँद की तरफ़ देखते हुए और सिक्के को थोड़ा आगे पीछे करते हुए बोलता है, मैं चाँद को सिक्के से छुपा सकता हूँ। उज़ैरा बोली, वाह, इतने बड़े चाँद को इतने छोटे से सिक्के ने छुपा दिया। तुम भी सिक्का लेकर चाँद को छुपाने की कोशिश करो। सिक्के को आँखों से कितने सेंटीमीटर की दूरी पर रखकर चाँद को छुपा पाए? सोचो, क्या चाँद सिक्के की तरह चपटा होगा या बॉल की तरह गोल? क्या तुमने कभी रात में आसमान को गौर से देखा है? अंधेरी रात में चमकते तारों को देखने का मज़ा ही कुछ निराला है। कभी तो चाँद चांदनी बिखराता है तो कभी घुप अंधेरी रात में ढूंढते नहीं मिलता। पृष्ठ 107 आज चाँद को देखो और उसका चित्र बनाओ। एक हफ़्ते बाद कैसा दिखता है और पंद्रह दिन बाद कैसा दिखता है, उसका भी चित्र बनाओ। आज की तारीख, एक हफ़्ते बाद की तारीख और पंद्रह दिन बाद की तारीख। पता करो, अगली पूर्णमासी कब है? उस दिन चाँद किस समय निकलेगा? कैसा दिखेगा? चाँद से जुड़े कौन कौन से त्योहार मनाए जाते हैं? आसमान को ध्यान से पाँच मिनट तक देखो। क्या क्या देख पाए? क्या कोई चीज़ चलती हुई सी भी दिखी? यह क्या हो सकता है? क्या वह तारा होगा या टूटता तारा या कोई उपग्रह जिसका इस्तेमाल टीवी के लिए, टेलीफोन या मौसम की जानकारी के लिए करते हैं? पता करो। अभ्यास। दिल्ली में कुछ दिनों तक चाँद के निकलने और डूबने का समय तालिका में दिया गया है।
तालिका। तारीख 28 अक्टूबर 2007 चाँद निकलने का समय उन्नीस बजकर सोलह मिनट और चाँद डूबने का समय आठ बजकर पचास मिनट। तारीख उनतीस अक्टूबर 2007 चाँद निकलने का समय बीस बजकर सत्रह मिनट। चाँद डूबने का समय दस बजकर तीन मिनट। तारीख तीस अक्टूबर 2007 चाँद निकलने का समय इक्कीस बजकर बाईस मिनट। चाँद डूबने का समय ग्यारह बजकर आठ मिनट। तारीख इकतीस अक्टूबर 2007 चाँद निकलने का समय बाईस बजकर उनतीस मिनट। चाँद डूबने का समय बारह बजकर तीन मिनट। पृष्ठ एक सौ आठ। तालिका के अनुसार बताओ। 28 अक्टूबर को चाँद शाम के रिक्त स्थान बजकर रिक्त स्थान मिनट पर निकला। उनतीस अक्टूबर को चाँद शाम के रिक्त स्थान बजकर रिक्त स्थान मिनट पर निकला। उनतीस अक्टूबर को चाँद निकलने में रिक्त स्थान घंटे और रिक्त स्थान मिनट का फ़र्क आया। अगर तुमने आज शाम को सात बजे चाँद निकलते देखा तो क्या कल भी ठीक सात बजे चाँद देख पाओगे? इकतीस अक्टूबर को चाँद डूबने का समय बारह बजकर तीन मिनट दिया है। क्या तुमने कभी दिन के बारह बजे चाँद देखा है? दिन में हमें चाँद तारे आसानी से क्यों नहीं दिखते? कवि भी इस कविता में कुछ इसी तरह के सवाल उठा रहा है। आसमान में कितने तारे क्या तुमको दिखते हैं सारे? किस किस का तुम नाम जानते, कौन है कितने पास तुम्हारे? आसमान में कितने तारे? दिन में क्यों छिपते हैं तारे, रात में क्यों दिखते हैं तारे? क्यों होता है गोरख धंधा, जगमग क्यों करते हैं तारे? दिन में क्यों छिपते हैं तारे? हर तारे की बात पुरानी, कुछ की लेकिन सही निशानी। क्या देखा क्या जाना तुमने, बोलो इनकी राम कहानी। हर तारे की बात पुरानी। ये कविता अनवार इस्लाम ने लिखी है। pritvi का एक मज़ेदार फोटो। चाँद पर एक spaceship गया था। उसमें लगे कैमरे ने चाँद की सतह से pritvi की ऐसी फोटो खींची थी। देखो pritvi कैसी दिख रही है। चाँद की सतह कहाँ दिख रही है? चित्र देखने के बाद तुम्हारे मन में क्या कुछ सवाल आए? सवाल लिखो और क्लास में चर्चा करो। पृष्ठ 109।
हिम्मत रखो तो नए दरवाजे खुलेंगे। sunita जब पाँच साल की थी, उन्होंने टीवी पर नील आर्मस्ट्रॉन्ग को चाँद पर उतरते देखा। सन उन्नीस सौ उनहत्तर में नील आर्मस्ट्रॉन्ग चाँद पर उतरने वाले सबसे पहले व्यक्ति थे। छोटी sunita उनसे बहुत प्रभावित हुई। sunita बताती हैं कि बचपन में उनकी खेल कूद में बहुत दिलचस्पी थी। उन्हें तैराकी खासतौर पर पसंद थी। पढ़ाई में वे कभी सबसे आगे नहीं रहीं। sunita बनना तो गोताखोर चाहती थी, पर बन गई हेलीकॉप्टर पायलट। एक दिन उन्हें किसी antariksh यात्री से पता चला कि वे आगे की पढ़ाई करें तो antariksh में जा सकती हैं। फिर क्या था, sunita ने डट कर आगे पढ़ाई की, ट्रेनिंग ली और अब वे antariksh में सबसे लंबे समय तक रहने वाली पहली महिला हैं। sunita कहती हैं कि जो चाहो वह हमेशा नहीं मिलता, लेकिन निराश नहीं होना चाहिए। जो भी काम करें उसे पूरे मन से करें तो कई नए दरवाजे अपने आप खुलते जाते हैं। sunita से जब किसी बच्चे ने सवाल पूछा कि वे आगे क्या बनना चाहती हैं, तो उन्होंने जवाब दिया, स्कूल टीचर, ताकि वे बच्चों को समझा पाएं कि विज्ञान और गणित कैसे ज़िंदगी से जुड़े हैं। हम क्या समझे? बच्चे फिसल पट्टी यानी स्लाइड पर नीचे की ओर ही क्यों फिसलते हैं, नीचे से ऊपर क्यों नहीं? अगर यह फिसलन sunita के antariksh यान में पहुँच जाए तब क्या ऐसे फिसल सकेंगे? क्यों? तारे ज़्यादातर रात में ही क्यों दिखते हैं? sunita विलियम्स ने pritvi को देखकर कहा, यहाँ से अलग-अलग देश नहीं दिखते, ये लाइनें तो कागज़ पर ही होती हैं। इससे तुम क्या समझे? sunita antariksh में। अभी आप सुन रहे थे कक्षा पाँच की पाठ्यपुस्तक हमारे Aas Paas का ये ग्यारहवां पाठ। प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.